apple स्मार्टफोन मार्केट में डोमिनेट कर रही है, आईपैड में डोमिनेट कर रही है, स्मार्ट वॉच और ईयरबड्स में भी डोमिनेट कर रही है और फ्यूचर में भी डोमिनेट करने के लिए apple ने अपना अगला कदम ऑलरेडी बढ़ा दिया है। ये है Apple Vision Pro. क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चांसेज है कि स्मार्टफोन के बाद अब हेडसेट फ्यूचर होने वाले हैं। तो Apple Vision Pro क्या है, इसमें अच्छा क्या है, इसमें बुरा क्या है, सब जानेंगे आज। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक vrheadset है। vrheadset इससे पहले भी लॉन्च हुए हैं, लेकिन उनको अपने हाथों से कंट्रोलर पकड़ के कंट्रोल करना पड़ता था। ये उंगलियों के इशारों से कंट्रोल होता है। ऑल्सो इससे पहले जितने भी vrheadset आए उनमें कुछ लिमिटेड चीज़ें ही कर सकते थे, लेकिन इसमें टन्स ऑफ चीज़ें हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं इसकी अच्छी चीज़ों के साथ, जिसमें पहली चीज़ है कन्वीनियंट। इससे पहले स्मार्टफोन की सिक्स इंच की डिस्प्ले तक लिमिटेड थे। अगर उससे बड़ी स्क्रीन पर कुछ देखना है तो लैपटॉप या टीवी पे शिफ्ट करो। अब ये स्मार्टफोन का काम भी कर देगा। साथ ही इसमें कंटेंट देखने के लिए सौ फीट तक स्क्रीन साइज बढ़ाया जा सकता है, जो कि एक थिएटर की स्क्रीन से भी ज़्यादा बड़ा है। और हाथ से पकड़ने की भी जरूरत नहीं, इसमें आंखें पॉइंटर की तरह काम करती है और ये उंगलियों और वॉइस कमांड से चलता है। अगली चीज़ है वीडियो कॉल्स। तुमने हेडसेट लगाया है फिर भी सामने वाले को ऐसे नहीं दिखोगे, बल्कि इसमें इतने कैमराज और सेंसर्स लगे हुए हैं कि ये तुम्हारा एक टू डी अवतार बना के दिखाएगा और जिससे बात कर रहे हो उसको सामने बड़ी स्क्रीन पर देख सकते हो। वैसे इसके लिए जो अच्छी चीज़ें हैं वही सेम बुरी चीज़ें भी हो सकती है। इस टॉपिक पे बाद में बात करते हैं। नेक्स्ट है फोटो और वीडियो रिकॉर्डिंग फीचर। लाइफ में कई बार तुमने फेस किया होगा, कुछ ऐसे मोमेंट्स आते हैं जिन्हें तुम अपनी खुली आंखों से भी देखना चाहते हो और साथ ही फोन में रिकॉर्ड भी करना चाहते हो, और फोन से उस मोमेंट को रिकॉर्ड करने के चक्कर में रियल लाइफ में देखने का एक्सपीरियंस खराब हो जाता है। लेकिन इसके साथ नहीं, सेम टाइम में चीज़ों को देख और इवन थ्री डी में रिकॉर्ड कर सकते हो और बाद में अपने पूरे रूम को ही गैलरी बना सकते हो। अगली अच्छी चीज़ है इसकी डिस्प्ले। apple के हिसाब से इसमें दोनों आंखों की जगह फोर के से भी ज़्यादा क्वालिटी की पोस्टर स्टैम्प साइज की माइक्रो ओलेड डिस्प्लेज है और एक iphone की डिस्प्ले में जितनी जगह एक सिंगल पिक्सल लेता है उतनी जगह में इसमें 64 पिक्सल्स हैं, तो आंखों से पिक्सल्स दिखने का कोई चांस ही नहीं है। बाकी मेरे हिसाब से ये ओवरकिल है। और फाइनल अच्छी चीज़ है इसके सेंसर्स। इसमें फ्रंट में भी एक डिस्प्ले लगी हुई है और फ्रंट और बैक दोनों मिला के टोटल 23 सेंसर्स है, जो कि ये ट्रांसपेरेंट है नहीं लेकिन ट्रांसपेरेंट लगता है, क्योंकि पीछे वाले सेंसर्स आंखों को रिकॉर्ड करके सेम टाइम पे फ्रंट डिस्प्ले पर दिखाते हैं, जिससे लगता है कि इसमें सिर्फ एक सिंगल ट्रांसपेरेंट ग्लास है। और जब किसी से बात कर रहे हो तभी आंखें दिखेगी, जब कुछ देख रहे हो तो एक कलरफुल डिस्प्ले आएगी। शायद इसीलिए apple दुनिया की सबसे स्मार्टेस्ट tech कंपनी है। अब देखो, कोई भी चीज़ परफेक्ट नहीं होती, जिसमें अच्छाइयाँ होती है उसमें बुराइयाँ भी होती है, और इसमें शायद बुराइयाँ ज़्यादा है। हम छोटे प्रॉब्लम से शुरू करेंगे और धीरे धीरे बढ़ेंगे बड़ी प्रॉब्लम्स की तरफ। सबसे पहले बैटरी लाइफ, दो घंटे। इतनी अच्छी चीज़ जिसमें मूवीज़ देख सकते हैं, गेम खेल सकते हैं और बैटरी सिर्फ दो घंटे चलेगी। एटलीस्ट बैटरी अलग से लगी हुई है तो जिसके पास दो बैटरीज है वो आराम से एक सेकंड में बैटरी चेंज कर सकता है। लेकिन ये ऑलरेडी तीन लाख का है, किसी के पास पैसे बचेंगे एक और बैटरी लेने के लिए। नेक्स्ट जो प्रॉब्लम होगी वो होगी हमारी आंखों के साथ। हमें ऑलरेडी सजेस्ट किया जाता है कि मोबाइल और लैपटॉप आंखों से जितना हो सके उतना दूर रख के यूज़ करना चाहिए। यहाँ पर आंखों के एक इंच आगे फोर के की डिस्प्ले लगी हुई है। जब लॉन्च होगा तब मुझे सीरियसली जानना है कि आंखों को कितना नुकसान होगा इससे। लेकिन आंखों में प्रॉब्लम तो शायद लॉन्ग टर्म में होगी, शॉर्ट टर्म में प्रॉब्लम होगी गर्दन और सिर में, क्योंकि जहां पर बाकी सब वीआर प्लास्टिक के होते हैं ये एल्यूमिनियम का है और हल्का तो कहीं से भी नहीं है। हालांकि बैटरी अलग से देके वजन कम किया गया है, लेकिन फिर भी एल्यूमिनियम की इतनी बड़ी चीज़ को कितनी देर पहन पाओगे, ये भी जानना है मुझे। नेक्स्ट प्रॉब्लम है इसकी प्राइसिंग, साढ़े तीन हज़ार डॉलर का है ये। इंडिया में तीन लाख से ऊपर तो आएगा ही आएगा। अब देखो फर्स्ट जनरेशन प्रोडक्ट है, काफ़ी रिसर्च और इनोवेशन की है, प्राइस ज़्यादा हो सकता है, लेकिन जिस तरह से apple ने प्राइसिंग को इवेंट में प्रेजेंट किया है कि अगर तुम इस क्वालिटी की डिस्प्ले और स्पीकर्स लेने जाओगे तो बारह हज़ार डॉलर्स लगेंगे, यानी कि लगभग दस लाख रुपए। फिर ये तो सिर्फ साढ़े तीन हज़ार डॉलर्स का है। पहली बात तो मुझे नहीं लगता इंडिया में कोई डिस्प्ले और स्पीकर्स पे दस लाख खर्च करेगा। दूसरी बात, दस लाख खर्च करके फैमिली के पूरे दस बारह लोग एक जगह बैठ के कॉन्टेंट इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर एक पर्सन के लिए एक चाहिए। और इसी से रिलेटेड है सबसे बड़ी प्रॉब्लम, आइसोलेशन। एक स्मार्टफोन जो कि सिर्फ एक छः इंच का डब्बा है, हम ऑलरेडी उसमें बिना मतलब दिन के आठ दस घंटे बिताते हैं, जबकि उसको यूज़ करने के लिए जेब से निकालना पड़ता है और डिस्प्ले साइज भी छः सात इंच तक लिमिटेड है। ये तो आंखों के ऊपर ही डिस्प्ले है और हमारा विजन ही डिस्प्ले साइज है, जिस तरफ देखोगे वहाँ स्क्रीन। हम ऑलरेडी फ़ोन से एडिक्टेड है और ये फर्स्ट जनरेशन प्रोडक्ट है, इसलिए बड़ा और भारी है और बैटरी लाइफ दो घंटे है। लेकिन आने वाले दस साल बाद क्या, जब इसकी कई जनरेशन आ जाएंगी, साइज इसका ग्लास या लेंस जितना हो जाएगा और बैटरी लाइफ हो जाएगी ऑलमोस्ट अनलिमिटेड। और जब फोन्स रहेंगे ही नहीं, हमारी आंखें ही डिस्प्ले होगी, फिर हम जहां देखेंगे वहां एक डिस्प्ले होगी। Calls, video calls, text, content consumption, editing, gaming, other work सब इस पे होगा। फिर कहाँ बच के भागोगे इससे? और अभी पेरेंट्स बोलते हैं कि फ़ोन से दूर रहो, पढ़ाई वगैरह करो, आउटडोर गेम्स खेलो, जबकि ये सिर्फ एक छोटी सी कांच की शीट है, फिर भी बिना मतलब हमारे दिन के आठ दस घंटे ले लेता है। तो जब सारा काम इंटरनेट पे होगा और सुबह उठने से लेकर शाम को सोने तक चौबीस घंटे आंखों के सामने स्क्रीन लगी होगी और नाइन्टी परसेंट काम रूम की चार दीवारी के अंदर ही हो जाएंगे, तो कोई क्यों बाहर निकलेगा, अदर लोगों से सोशलाइज क्यों करेगा? अब इससे काफ़ी सारी चीज़ें आसान हो जाएगी। लेकिन तुम बताओ, क्या तुमको ऐसा फ्यूचर चाहिए? और आई होप तुमको मेरी बात समझ में आई हो। मैं एक दो साल की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ दस साल, बीस साल, तीस साल बाद की। So that's it for this video. पसंद आया तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is tech plus, taking technology too far.